Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, 9 जनवरी 22 के दैनिक भास्कर में एक न्यूज है जिसमें यह लिखा है कि पहली बार दो Batch साथ करेंगे medical first year की पढ़ाई। इस न्यूज को पढ़कर काफी स्टूडेंट्स का ये कमेंट्स है कि क्या ये दोनों Batch एक साथ चलेंगे। तो मैं आपको इसके बारे में बता देता हूं कि ये अलग-अलग समय में स्टार्ट होंगे, एक साथ स्टार्ट नहीं होंगे। देखिए, 2021 Batch की counseling में देरी होने से इसके admission मार्च लास्ट तक होंगे और एक मार्च से ये Batch स्टार्ट होंगे। ये Batch तो first year का ही Batch होगा, लेकिन इसको Batch 21 कहा जाएगा। अभी 22 की नीट की एग्जाम के बाद 22 के admission अक्टूबर में होंगे, वो भी first year Batch होगा, लेकिन उसे Batch 22 कहा जाएगा। तो इस आर्टिकल का मतलब यह है कि 2022 में first year के दो Batch रन होंगे, मगर एक 2021 Batch कहलाएगा और दूसरा 2022 Batch कहलाएगा। इनकी क्लासें अलग-अलग होंगी, प्रैक्टिकल अलग-अलग होंगे, यूनिवर्सिटी एग्जाम भी अलग-अलग समय पर होंगी। क्योंकि इंडिया में अभी MBBS की स्टडी 50 मंथ्स की है, तो ये जो 2021 का Batch है उसको मैनेज करके, यानी हर साल महीने डिक्रीज करके एक साल पहले किया जा सकता है, जब इनका इंटर्नशिप होगा तब तक। MBBS में ईयर का एंड थर्टी फर्स्ट मार्च को होता है और फर्स्ट अप्रैल से इंटर्नशिप स्टार्ट हो जाती है। तो 2021 Batch का course थर्टी फर्स्ट मार्च 26 तक कंप्लीट किया जा सकता है और 21 Batch का course, सॉरी 22 Batch का course थर्टी फर्स्ट मार्च 27 तक कंप्लीट किया जा सकता है। तो ये शेड्यूल पहले की तरह ही होगा, पहले की तरह ही हो जाएगा। तो पीजी के मामले में भी ऐसा ही है जैसा यूजी के मामले में है, क्योंकि पीजी की counseling भी साथ-साथ ही चलेगी अभी, और पीजी की तो अभी एग्जाम डेट भी फिक्स हो गई है ट्वेल्थ मार्च ट्वेंटी टू। तो पीजी में भी यही कंडीशन रहेगी। पीजी के भी first year के दोनों Batch 2022 से स्टार्ट होंगे, लेकिन वो अलग-अलग टाइम में स्टार्ट होंगे। तो जो आपका डाउट था इस आर्टिकल को लेकर, इस न्यूज़ को लेकर, वो क्लियर हो चुका होगा, मैं ये समझता हूं। बाकी जानकारी अपडेट के साथ में नेक्स्ट वीडियो में दे दी जाएगी। जैसे जैसे अपडेट मिलेगी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।